Hello everyone, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे insect metamorphosis के बारे में। सबसे पहले देखिए कि metamorphosis क्या होता है। metamorphosis एक ट्रांसफॉर्मेशन प्रोसेस होता है जहां से इमैच्योर लार्वा से हम एक मैच्योर एडल्ट बनाना है, ठीक है। अच्छा, डेवलपमेंट के अकॉर्डिंग हमने ऑर्गेनिजम्स को दो कैटेगरी में डिवाइड किया है, एक डायरेक्ट डेवलपमेंट होता है और एक में इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है। डायरेक्ट डेवलपमेंट में क्या होगा, जो यंग वंस बनेगा वो एग्जैक्टली सिमिलर होता है उनकी एडल्ट के साथ, बस साइज में छोटा होता है और सेक्सुअली इमैच्योर होता है, ठीक है। जैसे उनकी बेस्ट एग्जांपल ह्यूमन को आप समझ सकते हो, छोटे बच्चे बनते हैं और एडल्ट के बीच में कुछ कोई भी डिफरेंसेस नहीं है, साइज में बस छोटा होता है, सेक्सुअली इमैच्योर होता है। तो इस वाले प्रोसेस को हम insect की metamorphosis के पॉइंट ऑफ व्यू से ए मेटाबोलस metamorphosis भी हम समझते हैं, क्योंकि कोई भी लार्वा स्टेज आपको देखने को नहीं मिलेगा, डायरेक्टली यंग वंस एडल्ट जैसे ही होता है, ठीक है। इनडायरेक्ट के केस में क्या होगा, आपको एक इंटरमीडिएट स्टेज यानी कि एक लार्वल स्टेज देखने को मिलेगा। जो लार्वा होता है वो दो तरीके के लार्वा होता है, सो एक प्राइमरी लार्वा और एक सेकेंडरी लार्वा होता है। प्राइमरी लार्वा हम किसको कहेंगे, देखिए जहाँ पर लार्वल स्टेज में जो बॉडी सिमेट्री होता है, बॉडी सिमेट्री आप समझ रहे हो ना, बॉडी को डिवाइड मतलब को एनी प्लेन जो बॉडी के सेंटर दे के जाएगा और बॉडी को यदि इक्वल दो हिस्सों में डिवाइड कर रहा है तो हम उसको बॉडी प्लेन कहते हैं। मान लीजिए ऐसे हमने लाइन ड्रॉ किया, सेंटर देके right half is equal to the left half होना चाहिए, या तो आप upper half is the lower half के बराबर होना चाहिए, ठीक है ना। उसको हम बॉडी सिमेट्री कहते हैं, जो आप एनिमल किंगडम की किंगडम के अंदर देख रहे होंगे। यदि body symmetry adult larval stage में जो रहता है वो एडल्ट स्टेज में थोड़ा चेंज हो जाएगा, हम उसको प्राइमरी लार्वा कहते हैं। उनकी बेस्ट एग्जांपल होता है आपकी एकाइनोडर्म्स के केस में। एकाइनोडर्म के केस में याद रखिए लार्वल स्टेज में बायलेटरल सिमेट्री आपको देखने को मिलता है और एडल्ट स्टेज में आपको रेडियल सिमेट्री, ठीक है ना। जो आपने स्टारफिश देखे होंगे, याद रखिए ये चीज़ कभी कभी पूछा जाता है, ठीक है। दूसरा चीज़ है कि सेकेंडरी लार्वा हम किसको कहेंगे, सेकेंडरी लार्वा हम कहेंगे जहाँ पर एडल्ट में जो भी सिमेट्री पाया जाता है लार्वा में भी वही सिमेट्री, कोई भी चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलेगा, हम उसको सेकेंडरी लार्वा कहेंगे। जनरली बटरफ्लाई के अंदर वही चीज़ होता है, ठीक है। अच्छा, अब हम देखेंगे metamorphosis in insect. Insect के केस में क्या होता है, जैसे कि हमने पिछले वीडियो में एम्फीबिया के केस में बात किए थे। एम्फीबिया के केस में क्या था, एक के टैडपोल था यानी कि लार्वल स्टेज था, वहाँ से उनकी एडल्ट बन रहा था, ठीक है ना। लेकिन insect के केस में क्या होता है, दो तीन डिस्टिंक्ट फेज, लार्वल स्टेज में भी कई सारे फेज आता है, ठीक है।
Insect जो होते हैं मोस्ट डाइवर्स ऑर्गेनिजम्स एनिमल होते हैं, उनमें आपको एक तरीके के metamorphosis देखने को नहीं मिलेगा, डिफरेंट तरीके के देखने को मिलेगा। लार्जेस्ट फाइलम ये एनिमल किंगडम की आर्थ्रोपोडा जो होता है लार्जेस्ट फाइलम है, उनमें क्लास इंसेक्टा भी सबसे लार्जेस्ट क्लास होता है, ठीक है। There is a rapid, insect के केस में क्या होता है, रैपिड होगा and complete transformation from a immature larval life to a sexually adult from through some distinct stage. याद रखिए यहाँ पर दो तीन स्टेज अलग अलग स्टेज आता है, मतलब यहाँ इस केस में मॉर्फोलॉजी बिल्कुल चेंज हो जाएगा, functions and habitat also get changes. मान लीजिए लार्वल स्टेज में कहीं दूसरे हैबिटेट में रह रहा था, एडल्ट स्टेज में कोई दूसरे। There are five major pattern of insect development, पांच से होता है। एक होता है ametabolous, paurometabolous, hemimetabolous, holometabolous and hypermetabolous. तो अब हम बात करेंगे ए मेटाबोलस। ए मेटाबोलस जैसे कि आप देखिए यहाँ पर डायरेक्टली यंग वंस जो होता है एडल्ट जैसे ही होगा, ठीक है। एग्जाम्पल सबसे इंपॉर्टेंट है, यदि आपने एंट्रेंस पीजी एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए पढ़ोगे ना, आपको एग्जाम्पल ही पूछा जाएगा, ठीक है। ए मेटा, ए का मतलब क्या है, एब्सेंट है, ठीक है। मेटाबोलस का मतलब कि कोई भी metamorphosis आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर यंग वंस डायरेक्टली रिजेंबल होता है एडल्ट जैसे। ये आपको सिल्वर फिश के अंदर देखने को मिलेगा। सिल्वर फिश आपने शायद देखे होंगे, पुराने बुक्स जो होता है ना, मान लीजिए आपने क्लास फाइव सिक्स की बुक्स आपके घर पे कहीं पे रखे होंगे, उसके अंदर एक छोटे से कीड़े आपको देखने को लगेगा, वो वो आपके हाथ में लग जाएगा ना, थोड़ा सिल्वरी कलर, मतलब कि ऐसे कलर आता है, दिखा है आपने, शायद मार्क नहीं किया है तो आप करोगे, ठीक है। वो एक ट्रू फिश भी नहीं है, ठीक है ना, ये एक आर्थ्रोपोडा है, ये चीज़ भी ध्यान दीजिए, ये ट्रू फिश नहीं नहीं है। सिल्वर फिश जो होता है उनमें डायरेक्टली यंग वंस बनता है, छोटा साइज की होता है और यंग वंस बनता है, ठीक है। अच्छा, तो अब हम देखेंगे अकॉर्डिंग टू टाइम साइज में इंक्रीज होगा और एडल्ट को ये कन्वर्ट हो जाएगा। दूसरे बात बात करेंगे पोरोमेटाबोलस और ग्रेजुअल metamorphosis. सो यहाँ पे जो यंग वंस होता है, जब ये एग हैचिंग करेगा, जो यंग वंस बनेगा, हम उसको निम्फ बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम उसको? निम्फ बोलते हैं। Nymph resemble the adult insect in the form of mode of life. तो एडल्ट insect जहाँ पे रह रहा है निम्फ भी वहीं पे रहेगा। उनकी बेस्ट एग्जाम्पल होता है जो लाइस और टिक होता है ना, टिक या बॉक्स, जो बेड बॉक्स होते हैं बिस्तर में पाया जाता है ना, ब्लड साफ कर लेते हैं। लाइस जो होता है हेयर में पाया जाता है, टिक्स गाय भैंस की इसके जो हेयर में पाए जाते हैं, आपने देखे होंगे, तो वो भी जहाँ रह रहा है वो भी वहीं पे रह रहा है, ठीक है। अच्छा, तो resembles insect in the form of mode of life without wings and gonads. उन पहले तो विंग्स वगैरह ऐसे नहीं रहेगा, उसके बाद वो डेवलप हो जाता है, ठीक है। अच्छा, अब हम बात करेंगे इस तरीके से चीज़ें। नेक्स्ट बात करेंगे हेमी मेटाबोलस। हेमी का मतलब क्या है, आधा है।
तो egg hatches it is called naiad, तो उनको हम नियाड बोलते हैं एग हैचेस होने के बाद। तो उसको हम ये थोड़े बहुत सिमिलर रहता है, वहाँ पर ग्रेजुअल डेवलपमेंट भी होता है। Naiad is differ from adult in the form of mode of life structure, मतलब कि ये नियाड जो होता है अलग हैबिटेट में रहता है एंड जो एडल्ट रहेगा वो भी अलग हैबिटेट में रहेगा। उनकी एग्जाम्पल जो होता है ड्रैगन फ्लाइज होता है, ठीक है। ड्रैगन फ्लाइज के केस में क्या होगा, जो एडल्ट यंग वंस होता है यानी कि जो नियाड होता है उनमें गिल्स आपको देखने को मिलेगा, विंग्स नहीं होता है। लेकिन जब एडल्ट को कन्वर्ट होगा गिल्स रिप्लेस हो जाता है, ठीक है ना, ट्रैकिया को रिप्लेस हो जाता है। एडल्ट में जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन होता है उसको हम ट्रैकिया कहते हैं, वो चेंज हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट बात करेंगे होलोमेटाबोलस के बारे में। तो मेनी लार्वल स्टेज यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, यहाँ बटरफ्लाई के केस में आपको देखने को मिलता है। ये देखिए होलोमेटाबोलस एग हो गया, यहाँ से लार्वा, प्यूपा, फिर एडल्ट। एडल्ट को हम इमागो भी बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, larva differ from adult in the form of structure and mode of life. तो यहाँ पे बात करेंगे, ये उनकी जो लार्वल स्टेज होता है ना, कैटरपिलर होता है, कैटरपिलर आपने पढ़ेंगे, कैटरपिलर से बटरफ्लाई, कैटरपिलर दिखा है, कैटरपिलर से बटरफ्लाई बनता है। तो कैटरपिलर के हैबिटेट अलग होता है, जब बटरफ्लाई बनेगा वो तो फ्लाइंग मोड, मोड हो जाता है, नहीं ना। अच्छा, नॉन लोकोमोटरी स्टेज होता है उसको हम प्यूपा कहते हैं। There is some new organ develop, some organ disappear, यानी कि कैटरपिलर में जो ऑर्गन पाया जाता है, बटरफ्लाई तो बिल्कुल अलग स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। अच्छा, सो इसलिए ये अलग स्ट्रक्चर हो जाएगा। तो मस्क्यूटो मॉथ इस केस में आपको होलोमेटाबोलस देखने को मिलता है। हाइपर मेटाबोली और हाइपर मेटाबोलस मॉर्फोसिस जो होता है उनमें हर एक स्टेज, जितने भी स्टेज देखिए वहाँ पर वन टू थ्री फोर और एडल्ट को मिला के फाइव हो रहा है, हर एक स्टेज अलग देखने के लिए होता है। Each larval stage is differ. Bristle beetle के केस में ये चीज़ आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद हम बात करेंगे hormonal regulations of the insect metamorphosis, मतलब कि कैसे हार्मोनल चेंजेस जो हो रहा है insect metamorphosis को कंट्रोल करता है। मैं पहले आपको समझा देती हूँ, उसके बाद इस नोट्स आप स्क्रीनशॉट ले लोगे। देखिए insect की जो ब्रेन होता है, यहाँ पे उनकी ब्रेन की स्ट्रक्चर है, ये पूरा का पूरा ब्रेन की स्ट्रक्चर है। उनकी ब्रेन के अंदर कुछ न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स पाया जाता है। न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स का मतलब ये है, ऐसा न्यूरॉन्स जिसके पास कैपेसिटी है कि कुछ सिक्रेशन कर सके, ठीक है ना। वैसा एपिथेलियल, अ, सेल्स में, मतलब कि एपिथेलियल सेल्स वही न्यूरॉन्स के अंदर होता है जहाँ से कुछ सिक्रेशन हो सके, जैसे हमारा सलाइवा सिक्रेशन हो रहा है, समझ रहे हो ना, इसको हम न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स कहते हैं। इस न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स जो होता है यहाँ पे पाया जाता है, और दो ग्रुप पाया जाता है पोस्टीरियर पार्ट में ब्रेन की, ठीक है ना। एक होता है corpora cardiaca, ये भी पेयर में होता है, और एक होता है corpora allata. तो आपको तीन हिस्सा याद रखना है। एक होता है neurosecretory cell, corpora cardiaca and corpora allata.
न्यूरोसिक्रेटरी सेल से जो हार्मोन रिलीज होता है उसका नाम है प्रोथोराकोसिकोट्रोपिको हार्मोन। तो इस हार्मोन जो होता है, इस हार्मोन की एक्शंस रहेगा, मतलब ये हार्मोन सिक्रेट होने के बाद ये ब्लड वेसल्स के थ्रू आएगा corpora cardia एरिया को। Corpora cardia एरिया में आपकी एक ग्लैंड पाया जाता है जिसको हम बोलते हैं प्रोथोरासिक ग्लैंड। उस ग्लैंड के नाम होता है प्रोथोरासिक ग्लैंड। जब इस हार्मोन के इन्फ्लुएंसेस में प्रोथोरासिक ग्लैंड से बनता है एगडायसोन। एगडायसोन एक हार्मोन होता है, ठीक है ना, ये एक हार्मोन होता है और जब ये बनता है इनएक्टिव फॉर्म में बनता है और उनकी बन तो रहा है प्रोथोरासिक ग्लैंड में, लेकिन उनकी एक्शन जो रहेगा बॉडी के पूरा का पूरा बॉडी में रहता है। इस हार्मोन को एक्टिव करने के लिए माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर एक एंजाइम्स होता है ऑक्सीडेज, वही जरूरत होता है, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर एक एंजाइम्स होता है। तो इस एंजाइम्स की इन्वॉल्वमेंट में एगडायसन्स जो होता है ट्वेंटी हाइड्रोक्सी एगडाइसन्स हो जाएगा। मान लीजिए ये एगडाइसन्स था, ठीक है, अच्छा वो उनकी ट्वेंटीथ पोजीशन में एक हाइड्रोक्सी ग्रुप जुड़ जाएगा, तभी मतलब वो हाइड्रोक्सी ग्रुप जुड़ने के लिए एक एंजाइम्स की जरूरत होता है, वही एंजाइम्स कहाँ पे पाया जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाता है, ठीक, ठीक है। अच्छा, तो अब हम देखेंगे जो ट्वेंटी एगडाइसन्स अभी आपकी एक्टिव फॉर्म में हो गया, इतना चीज़ क्लियर हुआ। फिर हम बात करेंगे corpora allata के बारे में। Corpora allata वो भी दो में पाया जाता है, दो पेयर में होता है। वहाँ से बनता है जुवेनिल हार्मोन। जुवेनिल हार्मोन जो होता है गिव्स डिफरेंशिएटिंग सिग्नल, वहाँ से आपको डिफरेंशिएटिंग सिग्नल मिलेगा, ठीक है। जुवेनाइल हार्मोन से डिफरेंशिएटिंग सिग्नल मिलता है। एंड याद रखिए एगडाइशंस जो होता है ये मोल्टिंग हार्मोन होता है। देखिए what is the differences between differentiating and moulting, ठीक है। जैसे कि हमने बात किया कि दो तीन लार्वल डिस्टिंक्ट स्टेज insect के अंदर आता है। ये मान लीजिए एक लार्वल स्टेज है, एक प्यूपा स्टेज है और एक एडल्ट स्टेज है। तो लार्वा से प्यूपा, प्यूपा से एडल्ट, यानी कि एक स्टेज से दूसरे स्टेज की जो ट्रांसफॉर्मेशंस है ये आपकी हो रहा है with the help of twenty hydroxy ecdysones, ठीक है। तो इसलिए ट्वेंटी हाइड्रोक्सी एक्डाइशंस को हम बोलते हैं मोल्टिंग हार्मोन, यानी कि वो चेंजेस लाता है, ठीक है। अच्छा, लेकिन जो जुवेनिल हार्मोन होता है ये स्टीरॉयड हार्मोन होता है, याद रखिए जुवेनिल हार्मोन जो है वो स्टीरॉयड हार्मोन है। तो ये क्या करेगा, लार्वा को और बेहतरीन लार्वा बनाने में हेल्प करेगा, यानी कि कंप्लीट मैच्योर लार्वा बनने के बाद प्यूपा बनना चाहिए, कंप्लीट मैच्योर प्यूपा बनने के बाद एडल्ट बनना चाहिए, ठीक है। अच्छा, तो इसलिए ये डिफ्रेंशिएटिंग करता है, यानी कि लार्वल स्टेज में जो जो स्ट्रक्चर पाए जाने वाला है तो वही उनको करने के काम जो होता है जुवेनिल हार्मोन की होता है। समझ में आए ना आपको? Gives differentiating signal by the juvenile hormone. और जुवेनिल हार्मोन की नेचर होता है स्टीरॉयड, प्रोथोरासिक जो होता है ये प्रोटीनियस नेचर होता है, प्रोटीन से बने हुई है ये हार्मोन, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पे हम बात करेंगे जब तक जुवेनिल हार्मोन परसिस्ट रहता है तब तक लार्वल स्टेज परसिस्ट रहेगा। लार्वा से आपको प्यूपा होने के लिए जुवेनिल हार्मोन की सिक्रेशन जो है लो होना जरूरी है और 20 हाइड्रोक्सी एक्डाइशंस की जो हार्मोन है हाई होना चाहिए, ठीक है। जैसे देखिए नोट्स में आप कैसे लिखोगे, in the brain of insect contains neurosecretory cells होता है, जहाँ पे कौन सी हार्मोन सिक्रेट्स प्रोथोरासिकोट्रॉफिक हार्मोन, ठीक है। प्रोथोरासिक हार्मोन जो है वो एक्ट करेगा ब्रेन की एक एरिया जिसको हम बोलते हैं corpora cardia, cardia का, ठीक है। तो यहाँ पे एक ग्लैंड पाया जाता है जिसका नाम है प्रोथोरासिक ग्लैंड। प्रोथोरा-, corpora cardia का रीजन में प्रोथोरासिक ग्लैंड होता है। प्रोथोरासिक ग्लैंड कौन सी हार्मोन सिक्रेट करेगा, एक्डाइशंस। और एक्डाइशन जो होता है इनएक्टिव फॉर्म में होता है, वो एक्टिव फॉर्म को 20 हाइड्रोक्सी एक्डाइशंस में कन्वर्ट हो जाएगा। तो एक्डाइशन जो होता है ये एक मोल्टिंग हार्मोन है, ये चीज़ ध्यान दीजिए, यहाँ से क्वेश्चन बनता है। मोल्टिंग हार्मोन होता है जहाँ से मोल्टिंग का मतलब है कि लार्वा से प्यूपा, प्यूपा से एडल्ट, ठीक है ना, चेंज हो रहा है, मोल्ट हो रहा है। It help in larva to pupa, pupa to adult, so there is two waves of ecdysions, यानी कि दो वेव आएगा। मान लीजिए एक वेव आएगा लार्वा से प्यूपा बनाने के लिए और एक वेव आएगा आपकी प्यूपा से एडल्ट बनाने के लिए, ठीक है। अच्छा, फिर हम बात करेंगे जुवेनिल हार्मोन के बारे में। जुवेनिल हार्मोन जो होता है corpora allata रीजन से सिक्रेट होता है। जुवेनिल हार्मोन एक स्टीरॉयड हार्मोन होता है। Help to larva mature larva, larva को मैच्योर लार्वा में बनाने में, प्यूपा को मैच्योर प्यूपा बनाने में, इवन एडल्ट में भी वर्क करता है। Juvenile hormone is a differentiating hormone. तो लार्वल स्टेज में बेहतरीन कौन सी कौन सी स्ट्रक्चर रहना जरूरी है, वो चीज़ वो बनाता है, ठीक है। I hope आपको insect metamorphosis अच्छे से समझ में आ रहा होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, आपकी दोस्त के साथ भी शेयर कीजिए। Thank you.